अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं लाई हूँ फिर से आपके लिए एकदम न्यू रेसिपी। तो आज हम बनाने वाले हैं makhvali chicken. तो आज हम makhvali chicken बनाने वाले हैं। उसके लिए मैंने ये एक किलो का फुल चिकन लिया है और इसे हमने मिक्स लिया है। इसे हमने हड्डियों के साथ लिया है और कुछ लेग भी ले लिए हैं। तो इसे अच्छे से वॉश करके हमने प्लेट में निकाल लिया है। एकदम साफ़ करा है हमने एकदम अच्छे से। आप देख सकते हैं कितना साफ़ करके धोया है हमने। तो चलिए शुरू करते हैं अपना makhvali chicken बनाना। तो makhvali chicken बनाने के लिए हमने एक कढ़ाई ले ली है। वैसे तो ये हांडी में बनाया जाता है, लेकिन हम इसे कढ़ाई में बना रहे हैं। तो इसमें हमने कुकिंग ऑयल ऐड कर दिया है। हमारे पास ये 200 ग्राम ऑयल है। ऑयल हमने पहले से ही गर्म कर लिया है और ये हमने पाँच से छः हरी मिर्च ले ली है, मोटी वाली। ये तीखी नहीं होती। तो सबसे पहले हम अपनी मिर्चों को फ्राई करके निकाल लेंगे। तो मिर्चें हमने अपनी फ्राई करके निकाल ली हैं। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है हमारी मिर्चों पे। ये हमारी हांडी चिकन में एक अच्छा सा जायका देंगी। तो मिर्च हमने निकाल ली है। ये हम दो लौंग, दो इलायची डाल देते हैं अपने ऑयल में। और ये तीन बड़े साइज़ की प्याज थी जिसे हमने ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है और इसका सारा पानी निकाल लिया है। ये डाल देंगे अपने ऑयल में हम अपनी प्याज को। आप इस वक्त इसमें प्याज का पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन हमने प्याज बारीक बारीक कर ली है, हमने यही डाली है। इसे अच्छे से भून लेंगे अपनी प्याज को एकदम गोल्डन होने तक। खूब अच्छे से भूनना है हमें अपने प्याज को। तकरीबन इसे भूनने में हमारी चार से पाँच मिनट का टाइम लगेगा। तो देखिए प्याज को हमने अच्छे से भून लिया है। तकरीबन तीन चार मिनट हो चुके हैं। टू टीस्पून के करीब हमने जिंजर गार्लिक पेस्ट लिया है और टू ही टीस्पून अपनी ये हमने हरी मिर्च का पेस्ट लिया है। इसे ऐड कर दिया है अच्छे से। इसे भी चला लेंगे हमें। अच्छे से चलाना है हमें अपनी हांडी को एकदम लगातार चलाते हुए भूनना है। तो ये देखिए अपने मसाले को हमने कितना अच्छे से भूना है। अब इसमें ग्रेटर से ग्रेट करें अपने ये दो टमाटर डाल देंगे। आप प्योरी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो टमाटर को भी अच्छे से चला लेंगे, मिक्स कर लेंगे अपने मसाले में। थोड़ा सा हम पानी डाल देंगे ताकि हमारा मसाला जले ना और अच्छे से भून के निकले, इसकी खुशबू एकदम लाजवाब हो जाए। तो ये देखिए खूब अच्छे से भुना है हमने अपने मसाले को। अब इसमें हम थोड़े से कुछ बेसिक मसाले ऐड करेंगे। तो हाफ टी स्पून के करीब हम हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे और वन टीस्पून धनिया पाउडर ऐड कर देंगे और वन टीस्पून ही हम ये मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। मिर्च थोड़ी सी कम लग रही थी तो हाफ टी स्पून हमने और डाल दी और ये हाफ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर ऐड कर देंगे। हाफ टी स्पून गरम मसाला डाल देंगे। ये हमारा होममेड है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अपने मसाले को।
तो देखिए, मसाले हमने अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। कितना अच्छा कलर आया है हमारे मसाले का। और इसे हमने भून लिया है खूब अच्छे से अपने मसाले को। अब इसके अंदर ऐड करेंगे अपना चिकन। तो चिकन हमने सारा ऐड कर दिया है। अपने चिकन को अलटते पलटते मिक्स कर लेंगे अपने मसाले के अंदर। तो देखिए, सारा चिकन हमने मिक्स कर लिया है अपना मसाले के अंदर। ये देखिए, हाफ़ टी स्पून इसके अंदर हम भुना हुआ जीरा ऐड कर देंगे कुटा हुआ, और हाफ़ टी स्पून कुटी हुई मिर्च ऐड कर देंगे। और ये हमारे पास फ्रेश दही है, ये हमारी डेढ़ सौ ग्राम दही है, डेढ़ सौ से दो सौ ग्राम के करीब दही ऐड कर दिया हमने। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अपनी दही के अंदर अपने चिकन को। तो ये देखिए, अभी इसे देखने में कितना अच्छा लग रहा है ना हमारा चिकन। हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें नमक ऐड कर देंगे टू टीस्पून के करीब। नमक हमने नहीं डाला अभी तक, तो नमक को भी अच्छे से मिक्स कर लिया अपने मसाले के अंदर हमने। अब इसे हम ढक के छोड़ेंगे तकरीबन छः सात मिनट के लिए। तो देखिए, चिकन को पकते पकते हमारे तकरीबन छः से सात मिनट हो चुकी हैं और आप इसका कलर देख सकते हैं हमारे चिकन का कितना अच्छा आया है और एकदम चिकन हमारा गल चुका है जैसा हमें चाहिए था। ये देखिए, ग्रेवी कितनी थिक हो गई है इसकी, एकदम पकते पकते लग रहा है ना कितना लाजवाब, जैसे हमें चाहिए था परफेक्ट हमारा चिकन वैसा ही है। अब इसमें ये ऐड कर देंगे, ये ये फुल क्रीम है हमारे पास अमूल की, ये डेढ़ सौ ग्राम क्रीम है हमारे पास। आप इस वक्त इसमें मलाई भी ऐड कर सकते हैं। वन टीस्पून हमने कसूरी मेथी ऐड कर दी है इसके अंदर और ये एक मुट्ठी हरा धनिया ऐड कर देंगे फ्रेश। गैस का फ्लेम हमने ऑफ़ कर दिया है। टू टीस्पून के करीब ये थोड़ा सा बटर है हमारे पास अमूल का, बटर भी ऐड कर देते हैं। तो चिकन बन के हमारा रेडी हो चुका है। अब इसके अंदर जो फ्राई करी थी मिर्चें हमने वो भी डाल देते हैं। तो देखिए, लग रहा है ना हमारा चिकन कितना लाजवाब। तो चिकन बनके हमारा रेडी है एकदम। तो आप इस रेसिपी को किसी के साथ भी खाएं, घर की रोटी के साथ या चावल के साथ या बाहर के नान के साथ, सभी चीज़ों के साथ ये चिकन बहुत ही जायके का लगता है। आप मेरे तरीके से इस चिकन को ज़रूर बनाएं, ये बहुत ही टेस्टी रेसिपी है और सभी को बहुत पसंद आने वाली है। अगर आपको मेरी रेसिपी आज की पसंद आई हो तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको पहुंचती रहे। तो मिलते हैं एक और न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अपने और अपने परिवार का ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।